हलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माई चैनल ये आप मेरे हाथ में मैकरम के पीसेज देख रहे हैं और यहां पे आपको ये जूत मिल जाएगे इसको आप आम भासा में सूटली भी बोल सकते हैं और ये आप एक मेरे पास देख रहे हैं मैकरम जो कोटन का है तो आप इन तीनों में से किसी भी चीज से बना सकते हैं आज हम बनाने वाले हैं कोस्टर कोस्टर बनाने के लिए मेरे हाथ में आप एक जो लोंग मैकरम का पीस है वो देख रहे हैं और इसको मैंने लिया है 70 cm जो लोंग वाला है महरून कलर का और जो सिल्क वाला डाल रही हूं मैं उसकी लेंद्थ है यहां पे 30 cm यह आप इससे ज्यादा भी ले सकते हैं वो आप पे डिपेंड है कि आप यह छोटा बनाना चाहते हैं कि बड़ा बनाना चाहते हैं तो यह मैंने पीसीज में कट कर लिये हैं आपको यदि 30 cm कम लगता है तो आप 35 में यहां पे 30 cm लिया है और इस प्रकार से मैं इन सभी पेसीज को इसके अंदर डाल दूगी यहां पे टोटल मैंने 10 कोड लिये हैं इसका मैंने कुछ सामान बनाया थो उसमें से यह बचा हुआ था तो यहां पर टोटली रियूज होने वाला है बचे हुए मैंकरम का तो यहां पर इस प्रकार से इसको टाइट कर लेंगे गोगर बचार से मैंने सको लगलग कर दिया जो लोंग वाला मैकरम हैं मैं उसे को चारो तरफ गुह माके लाना है और उसी के ऊपर यह बंता हुआ एक जिस प्रकार से आप मैंकरम का कोई भी सामान बनाते हैं और उसने में पाइपिन निकालते हैं यह उसी तरह से हैं और कुछ नहीं है इसमें बिल्कुल सिंपल है यहां पर मैं दो टाइप के बना के दिखाऊंगी मेंस डेजाइन तो थोड़ा सा हटके है दो तरीके से बनाऊंगी और दोनों ही वेस्ट मैकरम है यहां पर यह जो है यह सिल्क वाला मैकरम है और दूसरे वाला बनाएंगे वो नॉर्मल मैकरम है इस परकार से हमें यह पाइपिन की तरह इसको बना के लाना है यहां पर जो टोटल कोड है हमारे पास वो टैन है और एक जो लोग वाला है जिसके चारों तरफ हम इसे बनाने वाले हैं तो यहां पर हम बात कर रहे थे काफी लोग मेरे से पूछ चुके हैं कि वेश्ट मैकरम का क्या बनाया जाए तो यहां पर यदि आपके पास में इस तरह से छोटे-छोटे पिसीज पड़े हुए हैं तो आप इ सकते हैं जरूरी नहीं यही वाला हो मेरे पास यह पड़ा था इसलिए मैंने इसको योज कर लिया है यहां पर एक कोटन का मैकरम भी आता है जो मैंने स्टार्टिंग में आपको दिखाया है उसका भी काफी अच्छा लगता है आजकल चले हुए हैं वह जो मैंने आपको दि वज़े से अच्छा नहीं लग रहा था इसके लिए बारिक वाला लेकर आना पड़ता है और यहां पर देखिए एक लाइन जो है पहले हम उसको कंप्लीट करके ले आएंगे जो सारे जितने भी थ्रेड है उनके उपर से मैं ऐसे पाइपिन की तरह बना के लाऊंगी यहां मैं चाहती तो यहां पर स्पीड भी कर सकती थी बट मैंने नहीं की क्योंकि समझ में आना जरूरी है काफी लोग बोलते रहते हैं कि जब कुछ सिखाने का वीडियो बनाते हो तो स्पीड मत किया गरो तो यहां पर मैं स्टार्टिंग में आपको ऐसे ही थोड़ा सा करके दि नहीं कर दिखिए है इससे को चारो तरफ कुमा के लाना है कि तो अबी सेकिंड रो स्टार्ट हो चुकी है यहीं से इसमें सिम्पल है कुछ भी डीजाइन नहीं है यही रोटेट होता जाएगा इस प्रकार से आप देख सकते हैं यह बनने के बाद में कुछ इस प्रकार से लगने वाला है इस प्रकार से हम इसको बनाते हुए चारो तरब से ले आएंगे यहां पर मैं थोड़ा स्पीड करते हूं अगर वाइस टाइम ज्यादा हो जाएगा वैसे भी साड़े 9 मिनिट की बन चुकी है यहां पर आप अपने जो वेस्ट मैटम है तो काफी अच्छा फाइदा उठा सकते हैं बज़े हुए का इस प्रकार से यही वाला थोड़ा सा बड़ा बना के आप अपनी दिवार के लिए भी बना सकते हैं डेकुरिटिव पीस तयार कर सकते हैं उसमें साइज आपको बड़ा करना पड़ेगा और यहां पर जो यह पैटन निकल के आ रहा है यह दो तरप से आ रहा है देखो एक महरून उस साइड मैंने दो थरेड डाले थे और दो इस साइड डाले थे और जो तीन तीन थ्रेड थे वो मैंने जो क्रीम कलर वाली है वो डाले थे यह कुछ पैटन मिकल के आया है और यहां पर यह इतना कम्प्लेट हो गया है अब मैं इतना ही इसको रखने वाली हूँ और जो ज्यादा बड़े धागे हैं उनको हम काट देंगे बाकि इनको खोलना है हमें यह इस प्रकार से मैंने इनको खोल लिया है कुछ ज्यादा बड़े थे उनको कट कर दिया बाकि उनको खोल लिये खोलना काफी मुस्किल है मेरे से नहीं हो रहा था मैंने अपनी बेटी से करवाया था क्योंकि इस वाले धागे में खोलना मुस्किल हो जाता है तो यह देख सकते हैं आप इसका फाइनल लुक बनने के बाद में यह कितना लगने वाला है तो जो बड़े क्योंकि मैंने ऐसे इसको खूल दिया भी सिंपली अभी मैं इनको थोड़ा कट कर दूंगी छोटा कर दूंगी और आप यह दी बड़े चाहें तो आप इ इस वाले थ्रेड को खूलना थोड़ा मुस्किल होता है बट एक बार यदि किसी को खूलना आ जाता है तो वो आसानी से खूल लेता है आप इसका पैटन देख सकते हैं सेम ऐसे ही मैंने दूसरा बनाया है यह वाला जो है यह हम जो नॉर्मल मैकरम यूज करते हैं यह उसका वीडियो काफी लंबी हो जाती है इसलिए मैंने उसको दिखाया नहीं अब मैं आपको यह किनारे पे इसका मैंने कुछ अलग किया है आप चाहें तो उसकी तरह उसको खोल के भी कर सकते हैं बट हमें किनारे पे उसको बांधना होगा क्योंकि वो सिल्क वाला है और वो खु कि यहां पर कुछ इस प्रकार से धागे को खोल कर और एक किरोश्या की मदद से कि इस प्रकार से मैं इसमें डालूंगी कि जितना खुलता है उतना बांधन दीजिए और बाकी जो स्पेस बसता है उस पर इस प्रकार से डाल दीजिए मैंने थे जोर के इस प्रकार से बांधने तो यहां खोल से प्रकार से लातने प्रकेसं आई दाफिका से वे उनाख और जादा दाव करने लिए से यह बनने के बाद में अच्छा लगते है इसे हैं उड़ने को प्रकार से बनेगे तो आप इस प्रकार से बनेगे कि अपने ऊप इस प्रकार से अपने में तूनिट में कर शक्कनि है आपको आइडिया कैसा लगा आप मुझे बता सकते हैं ये पसंद आए तो लाइक कर दीजीगा मिलते हैं किसी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई